एक बड़ी खबर आपको दे दें, पेट्रोल सिर्फ एक पैसा सस्ता होने को लेकर आज जिस तरह से मोदी सरकार पर हमला हुआ है, उस पर केंद्रीय पेट्रोलियम
इस प्रकार की बयान आने का अपेक्षा
ये तो आम आदमी दिवालिया हुआ जा रहा है साहब, पैसे पेट्रोल और डीजल पे पैसे खर्च करके।
मंत्री धर्मेंद्र प्रधान का बड़ा बयान सामने आया है।
किसान परेशान है, इस समय फसल बो रहा है, सिंचाई कर रहा है,
इसके उत्तर मैंने दिया आपको, विस्तार से इसके उत्तर दिया मैंने आपको।
लेकिन आम आदमी तो बहुत बुरी तरह परेशान है, सब्जियों के दाम बढ़ रहे हैं।
मैं मैं विकास जी विकास जी इस विषय को मैंने, मैं जो कोई चीजों से भागा नहीं, सारा विषयों को मैंने विस्तार से बताया कि एक इंटरनेशनल कमोडिटी है, तीनों विषयों की अगर संतुलित नहीं किया जाएगा, एक विषय पे हम क्या सीरिया की घटना आप नियंत्रण कर सकते हो, अमेरिका और ईरान की तनाव आपके हाथ में है, क्या ये ऑयल प्राइस को प्रभावित नहीं करता है? इसलिए सारा विषय को हमें संज्ञान में लेते हुए उसके एक बैलेंस कैसे बनाना, उस काम पे हम लगे हैं।
चलिए, बहुत बहुत धन्यवाद। धर्मेंद्र प्रधान का कहना है कि अंतर्राष्ट्रीय जो पेट्रोलियम के दाम है उसका असर भारतीय बाजार पर पड़ रहा है। तेल कंपनियाँ लगातार कोशिश कर रही हैं। जो एक पैसे की आज चूक हुई है वो किसी अधिकारी की भूल चूक और उसके जोड़ घटाने की वजह से हुई है, उसकी जिम्मेदारी खुद पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ले रहे हैं। विकास भदौरिया, ABP News, दिल्ली।
अधिकारी की गलती की जिम्मेदारी तो ले रहे हैं पेट्रोलियम मंत्री, लेकिन पेट्रोल डीजल सस्ते कब होंगे इस बारे में जानकारी नहीं दे रहे हैं। फिलहाल धर्मेंद्र प्रधान केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री की ओर से यह बड़ा बयान सामने आया है। एक पैसे जो सस्ता हुआ है पेट्रोल, उसको लेकर आज पूरे दिन हमने देखा किस तरह से सियासत गर्म रही। अब खुद पेट्रोलियम मंत्री सामने आकर कह रहे हैं कि अधिकारी से जो गलती हुई है उसकी जिम्मेदारी मैं लेता हूं। एक पैसे पेट्रोल की कीमत कम हुई है, उसको लेकर धर्मेंद्र प्रधान की ओर से क्या कुछ कहा गया, विकास भदौरिया हमारे संवाददाता ने उनसे इस बारे में बातचीत की है।
धर्मेंद्र प्रधान है, उनसे बात करते हैं। क्या हो रहा है, मजाक हो रहा है? पहले कहा गया कि साठ पैसे कम हो रहा है, फिर तेल कंपनियों ने कहा नहीं सिर्फ एक पैसा कम हुआ है। एक पैसा तो जमाने पहले बंद हो गया चलना।
पिछले एक साल से दैनंदिन प्राइस मैकेनिज्म आ चुकी है। विकास जी, अगर आप आपकी इंटरनेट खोल के कंपनियों की वेबसाइट के जाके देखेंगे कि भाई प्राइस फ्लक्चुएशन कैसे हुई है, आपको अनेकों दिन मिलेगा जैसे एक पैसा भी बढ़ा है, एक पैसा घटा भी है। पहली बार ऐसे नहीं हुई है। गलती इसीलिए आज।
हाँ हाँ।
हम एक पैसे की गलती की जिम्मेदारी लेते हैं, धर्मेंद्र प्रधान की ओर से बड़ा बयान ABP News से बातचीत के जरिए सामने आया है। जीएसटी के दायरे में लाने की कोशिश भी की जा रही है, ये भी जानकारी उनकी ओर से दी गई है। पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने ABP News के संवाददाता विकास भदौरिया से बातचीत करते हुए सीरिया के हालात की जिम्मेदारी नहीं ले सकते, ये भी कहा है। कंपनियाँ लॉन्ग टर्म पॉलिसी पर काम कर रही हैं, सीरिया के हालात की जिम्मेदारी नहीं ले सकते और इस तरह से उन्होंने पेट्रोलियम के दाम कम कब होंगे, कैसे होंगे, इस पर तो कुछ नहीं कहा है। लेकिन एक पैसे और साठ पैसे को लेकर जो कंफ्यूजन की स्थिति थी, जिस पर आज मोदी सरकार घिरी रही, उसको लेकर अपनी स्थिति साफ करने की कोशिश केंद्रीय पेट्रोलियम मंत्री धर्मेंद्र प्रधान की ओर से की गई है। एक बार फिर से आपको सुनाते हैं उनकी ओर से क्या बड़ा बयान दिया गया है, सुनिए।
बाकी पिछले साल भर की अगर आप प्राइस बैंडविड्थ को देखोगे कि एक पैसा, दो पैसा, आठ पैसा, सात पैसा, बारह पैसा, तीस पैसा कभी बढ़ा भी है, ऐसे घटा भी है। इसलिए पहली बार एक पैसा घटा है ऐसा नहीं है।
लेकिन पिछले सत्रह दिनों में लगातार पेट्रोल और डीजल के दाम बढ़ रहे हैं। एक तो गर्मी ऊपर से, एक तो गर्मी भारी, ऊपर से जेब हल्की हो रही है। अब लोगों को ये नहीं समझ में आ रहा ये तेल कंपनियाँ तेल सप्लाई करने के लिए बनाई गई हैं या आम आदमी का तेल निकालने के लिए?
देखिए, भारत की आवश्यकता की 80 प्रतिशत हम इंपोर्ट करते हैं। अंतर्राष्ट्रीय बाजार की जो प्राइस है ये तेल कंपनियों निर्णय नहीं करते हैं, ये अंतर्राष्ट्रीय बाजार ही निर्णय करता है। आज अंतर्राष्ट्रीय बाजार में ओपेक जो उत्पादनकारी देशों ने ये निर्णय किया है कि लगभग ढाई million metric ton barrel per day ये उन्होंने उत्पादन घटाया है। उत्पादनकारी देशों को ज्यादा प्राइस चाहिए, हमें कम प्राइस चाहिए, एक झगड़ा वहाँ पड़ी है। भारत में डॉलर और इंडियन करेंसी की एक्सचेंज रेट में फ्लक्चुएशन इन दिनों में दिखने को मिला। एक रुपया अगर डॉलर की तुलना में इंडियन करेंसी सस्ता होती है तो पैंसठ सत्तर पैसा प्राइस में फर्क आ जाती है। उसके अलावा केंद्र राज्यों की टैक्स की भी एक इशू है। ये तीनों फैक्टर के कारण आज प्राइस एक बिल्डअप हुई है। ये सारा विषय को हम लोग चिंतित हैं, हम लोग इस विषय को गंभीरता से लिए हैं। भारत की गरीब मध्यवर्गीय लोगों को बोझा ज्यादा ना पड़े, लेकिन आज एक चुनौती वाला स्थिति में हम लोग चल रहे हैं। एक विषय को हम डील करें, टैक्स हम डील कर भी लें, अंतर्राष्ट्रीय बाजार उसको खा सकता है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में दबाव बना के उसको स्टेबलाइज करना, फ्लक्चुएशन रेट को स्टेबलाइज करना। आज केरल ने टैक्स घटाया है, अक्टूबर में भारत सरकार एक्साइज ड्यूटी घटाई थी। ये सारा विषय के कॉम्प्रिहेंसिव स्ट्रैटेजी अगर ना बनाए तो जनता को उसके फायदा नहीं आएगी।
जी, लेकिन 20 से ज्यादा राज्यों में आपकी सरकार है, लगभग 70 फीसदी जो जनता है आप बीजेपी या एनडीए शासित राज्यों में रहती है। क्यों नहीं बीजेपी शासित और एनडीए शासित राज्य केरल से सीख कर टैक्स घटाते, एक्साइज ड्यूटी क्यों नहीं कम करते?
देखिए, केरल की टैक्स ज्यादा भी थी, केरल ने घटाया, अच्छा किया। पिछले दिनों में चार राज्यों ने घटाया भी था, मध्य प्रदेश ने घटाया था, महाराष्ट्र ने घटाया था, गुजरात ने घटाया था, हिमाचल प्रदेश ने घटाया था। ये कब घटाना, देखो सारे राज्य एक जैसा है कि क्या आसाम की अर्थनीति, मणिपुर की अर्थनीति आप महाराष्ट्र के साथ जोड़ सकते हो? एक बीजेपी शासित राज्य केरला में देश की सबसे टैक्स मैकेनिज्म है। इसलिए हम राज्यों की अर्थनीति में हम उनकी खर्चे की, उनकी रणनीति क्या होगी वो उनके ऊपर है। संघीय व्यवस्था में आप एक बास्केट में सारा चीजों को मत देखो, राज्यों अपने अपने योजना से बना रहे। इसीलिए हम लोगों ने इस विषय पे एक आग्रही शुरू से रहे, इसकी रेशनलाइजेशन कैसे होगी। जब पेट्रोलियम प्रोडक्ट जीएसटी नेटवर्क में आ जाएगी, जो आप कह रहे हो वही होने वाला है, लेकिन इसके लिए जीएसटी आज सेटल होते जा रहा है, ये स्टेबिलाईज होते जा रहा है। जब ये धीरे धीरे स्टेबिलाईज हो जाएगा, राज्य धीरे धीरे पहले थोड़ा चिंतित थे कि हमारी आमदनी का क्या होगा। आखिर एक राज्य की आमदनी की दो ही प्रमुख स्रोत है, एक्साइज और पेट्रोलियम प्रोडक्ट। राज्य थोड़ा चिंतित थे कि हमारा आमदनी घट तो ना जाए। आज धीरे धीरे जब वो कॉन्फिडेंस बढ़ रहा है, राज्य भी राजी होंगे, जीएसटी काउंसिल में सहमति बनेगी, पेट्रोलियम प्रोडक्ट जीएसटी में आ जाएगी।
कांग्रेस ने कहा है कि 10 लाख करोड़ आम आदमी की जेब से निकाल लिया, तब एक पैसे की राहत दी है आपने।
देखिए, कांग्रेस एक दिवालिया लोगों की समूह है, जिन लोगों ने भारत की अर्थव्यवस्था को पिटवा दिया, बर्बाद कर दिया, उन लोगों की ये इस प्रकार की बयान आने का अपेक्षा हम करते हैं।
लेकिन अभी तो आम आदमी दिवालिया हुआ जा रहा है साहब, पैसे पेट्रोल और डीजल पे पैसे खर्च करके। किसान परेशान है, इस समय फसल बो रहा है, सिंचाई कर रहा है,
इसके उत्तर मैंने दिया आपको, विस्तार से इसके उत्तर दिया मैंने आपको।
लेकिन आम आदमी तो बहुत बुरी तरह परेशान है, सब्जियों के दाम बढ़ रहे हैं।
मैं मैं विकास जी, विकास जी इस विषय को मैंने, मैं जो कोई चीजों से भागा नहीं, सारा विषयों को मैंने विस्तार से बताया कि एक इंटरनेशनल कमोडिटी है, तीनों विषयों की अगर संतुलित नहीं किया जाएगा, एक विषय पे हम क्या सीरिया की घटना आप नियंत्रण कर सकते हो, अमेरिका और ईरान की तनाव आपके हाथ में है, क्या ये ऑयल प्राइस को प्रभावित नहीं करता है? इसलिए सारा विषय को हमें संज्ञान में लेते हुए उसके एक बैलेंस कैसे बनाना, उस काम पे हम लगे हैं।
चलिए, बहुत बहुत।
dharmendra pradhan चाहे जो भी बातें गिनाए, देश की जनता फिलहाल यही जानना चाहती है कि पेट्रोल और डीजल के दाम कब कम कब होंगे। फिलहाल हम आपको बता रहे हैं बड़ी बातें जो उनकी ओर से कही गई हैं। जीएसटी में पेट्रोल डीजल आएगा तो दाम घटेंगे, dharmendra pradhan ने यह बड़ी बात कही है। इसके अलावा कांग्रेस के ऊपर भी ठीकरा उन्होंने फोड़ा। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में जो हालात बने हुए हैं उसको भी जिम्मेदार बताया है पेट्रोल और डीजल के बढ़े दामों को।
ये है ABP News, आपको रखे आगे।